तो चलिए आज हम जान लेते हैं आधुनिक आवर्त नियम क्या है और आधुनिक आवर्त सारणी की विशेषताएं। तो प्लीज़ वीडियो को like, share एंड कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को भी subscribe कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अब हम जान लेते हैं आधुनिक आवर्त नियम क्या है। तो मोसले ने परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या के आधार पर एक आवर्त सारणी बनाई जिसे आधुनिक आवर्त सारणी कहते हैं और इन्होंने एक नियम को आधार मानते हुए तत्वों को रखा जिसे आधुनिक आवर्त नियम कहते हैं। तब इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक अर्थात परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होते हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम जान लेते हैं आधुनिक आवर्त सारणी की विशेषताएं। तो आधुनिक आवर्त सारणी की विशेषताएं निम्न हैं। तो पहली विशेषता है इस आवर्त सारणी में धातु व अधातु तत्वों को अलग रखा गया है। अगली विशेषता है एस ब्लॉक के तत्वों में धातुओं को रखा गया है। डी ब्लॉक के तत्वों में संक्रमण तत्वों को रखा गया है तथा पी ब्लॉक में अधातु तथा उपधातु हैं। अगली विशेषता है आयरन, कोबाल्ट, निकल को संक्रमण तत्वों के साथ रखा गया है जहां इनका उचित स्थान है। अगली विशेषता है तत्वों को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर एस, पी, डी व एफ ब्लॉक के तत्वों में बांटा गया है, अर्थात जैसा उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वह उसी ब्लॉक में स्थित होंगे।